प्रेंड्स ये है जे वीटी कमिशन का जो एक्जाम प्रिब्यस एयर में हुआ था उसकी आंसर की जो ऑफिशिल आंसर की है उसी को हम डिसक्स कर रहे हैं उसमें कुछ त्रोटियां हैं उनके बारे भी मैं मैं आपको साथ साथ में बता रही हूँ पिछली जो वीडियो है उसम हमने अब्जेक्शन किया हुआ है उसके जो मार्क्स हैं वो मिल सकते हैं सभी को तो अगर आपने वो सेक्शन नहीं देखा है तो आप वो देख सकते हैं कि आपके कौन-कौन से कौशन जो हैं वो सही है जबकि जो आंसर की है उसमें गलत बताए हैं उसका लिंक मैंने डिस्क करेंगे तो यह है जो सीरिज भी थी वो पेपर है यह सो कोशन नमबर 36 ह्पी जी के स्टार्ट होता है ह्पी जी के अगो 36 कोशन है हिमाचल परदेश का सरवोट सिखर हिमाचल परदेश के किस चीले में आता है सो इसका आंसर आएगा ऑप्शिन सी किन और नेक्स्ट कोशन की तरफ चलते हैं कोशन नमबर 37 इंद्रहर दर्रा हिमाचल परदेश की किस परवत माला में आता है वो 37 का आंसर आएगा ऑप्शन सी धौलाधार सो इसका हम टिक लगाएंगे ऑप्शन सी क्वेशन नमबर 38 है टोन्स में धी हिमाचल परदेश के किस नदी की सहाइट में है तो इसका आएगा ऑप्शन ए यमुना क्वेशन नमबर 39 है दि लेडी ओफ केलांग है एक तो ये एक हीम रद है गलेसिर है सो इसका आएगा ऑप्शन डी क्वेशन नमबर 40 है हिमाचल परदेश में व्यास नदी पर बना निमलक में से कौन सा सबसे उंचा मृदा भरन बांध है सो इसका आएगा ऑप्शन ए पॉंग डैम सो 40 का आएगा ऑप्शन ए Q41 है हिमाचल प्रदेश सरकार को किस देश ने स्वान नदीबाड प्रवंद परियोशना आरंब करने ही तु साहेता दी है सुरिसकन सरायगा option A जापान 42 है हिमाचल प्रदेश के किस शिले में सेंचु तुआन नाला बन्य जीव अभ्यारन है Q43 है हिमाचल प्रदेश के किस शिले में शेव क्रिशी का कोई क्षेतर नहीं है तो ये जो options दिए गए है कुलू, शिमला, सोलन इन तीनों में ही जो शेव क्रिशी है वो होती है Q44 है हिमाचल प्रदेश राजय विधूत मंडल की रचना किस वर्ष होई थी Q44 कांसर आगा option D, विकाज यो इलक्ट्रिसिटी वोर्ड है उसको वनाया गया था उसकी रचना होई थी 1971 में तो ये आप नोट डाउन कर लेंगे अगर question आगे के लिए आए तो राजय जो विधूत मंडल है उसकी रचना 1971 में होई थी Q45 है कालका शिमला रेलवे लाइन के लंबाई कितनी है इसकांसर आगा option B, 96 किलोमेटर Q46 है कांगडा की कि कि कटोच वनशी य साशत ने सुजानपूर टिहरा की स्थापने की थी Q47 है हिमाचल प्रदेश का कौन सा गां विश्व के प्राचिंतम लोग तंत्र के लिए विख्यात है Q48 है हिमाचल प्रदेश का कौन सा मंदिर भगवती चिन मस्तिका के लिए प्रसिद है सो इसका उप्षिन सी चिंत पुरुने Q49 हिमाचल प्रदेश की कि चिंजाती द्वारा परंप्रागत रित्य डडारस किया जाता है इसका उप्षिन सी गद्धी Q50 है जूरी कान हिमाचल प्रदेश की कि खेतर में अधिक लोग प्रिय है Q50 का उप्षिन सी एड तठा बी दोनों में, सिर्मार और महासु दोनों में Q51 है लाहौल खाटी में किस महिने में घंटाल उत्सब मनाये जाता है इसका उप्षिन प्षिन प्रदेश के किशिले में रेनुका मेला आयूचित के जाता है इसकांसरायगा option A, सिर्मोर में Question number 53 है, हिमाचिल प्रदेश के कितने परशाश्ची निक संभाग है कितने division है, तो इसकांसरायगा option B, 3 Question number 54 है, किस बर्ष हिमाचिल प्रदेश की प्रत्थम बिधान सवा गठित हुई थी तो इसकांसरायगा option B, 1952 में Question number 55 है, हिमाचिल प्रदेश में पहली वारकिश बर्स में रास्ट्र पती शाशन लगाया गया था तो फ्रेंट से ये लगाया गया था, 1977 में सिर्सकांसरायगा option A, 1977 Question number 56 है, हिमाचिल प्रदेश प्रशाशनिक नियाएधी करन का चेयर्मन कौन है तो ये जो है अभी भी नियाएमूर्ती वी के शर्मा जी ही है सिर्सकांसरायगा option A, नियाएमूर्ती वी के शर्मा Question number 57 है, हिमाचिल प्रदेश लोकशेवा आयोग है एक तो ये है अचिपी पब्लिक सर्विश कमिशन जो है एक संबेधानिक निकाय है Question number 58 है, कांगडा का प्राचिनतम, प्राचिन कालिय नाम क्या था So, इसकांसरायगा option C, द्रिगर्थ 59 है, जिन गन्ना 2011 के शर्माचिल प्रदेश की जिन संख्या घनत्तव क्या है So, इसकांसरायगा option A, 123 Question number 60 है, हिमाचल प्रदेश, राज्य सीमा से कितने राज्यों की सीमाएं लगी है So, इसकांसरायगा option C, 5 Question number 61 है, अलम्पिक खेलों की शुरुवात किस वर्ष हुई थी Friend C, जो है यह आपका, जो, अच्पी जीके के अलावा जो सेक्शन है वो स्टार्ट होगे, इसके कोई टोटली नौदस questions है, तो इसको भी इसी में डिस्कस कर लेते हैं Sports related questions है, कुछ culture related इसमें questions है So, 61 है, अलम्पिक खेलों के शुरुवात किस वर्ष हुई थी, तो इसकांसरायगा option 61 का आपका option A, 776 BC में 62 है, प्रत्थ में शियाई खेल कहां पर हुआ था, तो इसकांसरायगा option C, नहीं दिल्ली में Question 63 है, भारत के नए क्रिकेट किस वर्ष जीता, तो फ्रेंट सी यह जो है, वो दोनों में जीता था 1983 में भी, 2011 में भी, तो इसकांसरायगा option C, A और V दोनों 64 है किस खिलाडी का उपनाम इंडियन एक्सप्रेस है, तो इसकांसरायगा option C, A और V दोनों D, पेस का नाम भी इंडियन एक्सप्रेस है, और महीज भुपती का नाम भी इंडियन एक्सप्रेस है Q65 एक ड्रिब्लिंग शब्द किस खेल से समंदित है, तो फ्रेंट से जी ड्रिब्लिंग शब्द है, ये बास्केट वॉल से समंदित होता है जिबकि जो अंसर की है, उस पे हमें option A राइट दिया है बट option A जो है वो राइट नहीं है, क्योंकि वॉल्लिव वॉल में तो कोई ड्रिब्लिंग वर्ड यूज होता ही नहीं है So 65 के जो है वो बोनिस मार्क्स मिल सकते हैं क्योंकि ये जो चारों options है, ये चारों options ही गलत दिये हैं सो 65 का एक bonus marks मिलेगा अगर निकालते हैं अंसर की revise करते हैं तो Q66 ए डूरन कप की scale से समंदीत है सो इसकांसर आगा option B football 67 ए निमलिक्त में से कौन सा एक हिंदुस्तानी शास्त्री नृत्य का एक मुख्य गान रूप नहीं है सो इसकांसर आगा option D इन में से कोई नहीं है सारे ही हिंदु जो शास्त्री संगीत हैं वही है Q68 ए उस्ताद बीना खान किस संगीत वाद्य अंतर से समंदीत है सो इसकांसर आगा option 68 का option B सारंगी Q69 है वीहू किस भारती राज्य का लोक नृत्य है Q70 है अजंता की गुफाएं भारत के किस राज्य में पाई गई है तो इसकांसर आगा option D महारास्टर में तो फ्रेंट्स यह था है अच्वी जी के section और कुछ हमने sports के और जो cultural है हमारा उसके भी questions हमने इसमें किये आगे जो है math section हम next video में discuss करेंगे उसके लिए बने रहें और मेरे चैनल को subscribe कीजिए ताकि आपको latest updates मिलती रहें ताकि ताकि यू